ये जो मैंने इतने मसाले लगा कर रखे हैं ना, आप समझ ही गए हैं मैं क्या बनाने वाली हूँ। यहाँ पर सूखी लाल मिर्च है, डेढ़ सौ ग्राम के करीब करीब होगी, उससे थोड़ी कम होगी। ये चार सौ ग्राम आपके सरसों के दाने हैं। और यहाँ पर मैंने दो कटोरी, देखिए इस तरह से दो कटोरी मैंने लिए हुए हैं धनिया, सौ ग्राम अमचूर पाउडर है, ये सौंफ तकरीबन पचास ग्राम होंगे। यहाँ पर मैंने चार चम्मच मंगरेल लिया है, ये अजवाइन है और ये मेथी के दाने हैं। मेथी के दाने भी आपको तीस चालीस ग्राम इस तरह से होंगे। तो बस ये सभी मसाले मैंने तैयार किए हैं। दो किलो मोटी वाली जो लाल मिर्च आती है वो भर कर बनाने के लिए लाल मिर्च का भरवा अचार बनाएंगे। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं किरण और बहुत बहुत स्वागत करती हूं Kiran's किचन में। तो मसाले तो मैंने आपको दिखा दिए, कुछ और भी चीज़ें इनमें जाएंगी। तो यहाँ पर जो सौंफ है और मेथी और धनिया, उन्हें हमें थोड़ा थोड़ा सा भूनना है। तो यहाँ पर पहले मैं मिर्च को दिखा देती हूँ। ये मिर्च की डंडियों को मैंने निकाल लिया है और इन्हें धोकर, मतलब अगर आप बहुत ज़्यादा पानी से नहीं इसे धोना है, मतलब इसे चार से पाँच घंटे आप इसे धूप में रख दें। मार्केट से लाने के बाद इसे साफ़ करके चार से पाँच घंटे धूप में रख दें, जिससे कि ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। और बहुत ही फ्रेश अचार मिर्च मुझे मिली थी, बहुत अच्छी थी और मोटी मोटी थी, मतलब बहुत सुंदर थी और बहुत अच्छी थी। जब मोटी रहती है लाल मिर्च तो उसे आपको जब भरने का समय आता है तो उसमें बहुत आसानी से फिल हो जाता है, और पतली वाली रहती है तो थोड़ी सी दिक्कत आती है। तो यहाँ पर मैंने एक पैन को गर्म कर लिया था और उनमें जो हमने जैसे बोला कि मेथी को फ्राई थोड़ा सा भूनेंगे, सौंफ को भूनेंगे और ये धनिया की जो है उसे भून लेते हैं। सभी को ठंडा होने रख दिया। इस बीच मैंने मिर्च को देखिए इस तरह से कट कर कर और इसके बीच की जो बीजे हैं उसे निकाल लेते हैं। तो देखिए इस तरह से जैसा मैंने बोला, जब आप मार्केट से इसे लाएं तो इसे थोड़ी मोटी देखकर ही लाएं, अगर अवेलेबल रहती है मोटी वाली तो इस तरह से ही लाएं तो अच्छी रहती है। तो यहाँ पर सभी मसालों को मैंने भून कर ग्राइंड कर लिया था, जो भुने हुए मसाले थे वो, और सरसों मिर्च जो भी कुछ भी जितने मसाले मैंने वहाँ दिखाए थे उन सबों को ग्राइंड कर लिया। और यहाँ पर मैंने जो मिर्च के बीज निकाले थे वो भी इसमें डाल दिया। और इसमें डाल देंगे जो तेल गर्म कर कर रखा हुआ था ना, तेल भी थोड़ा सुसुम हो गया था, मतलब गर्म था तो थोड़ा सा ठंडा हुआ, उसके बाद मैंने इन मसालों में डाल दिया इसे। ये लाल मिर्च का अचार आप इस तरह से बनाएंगे तो सालों भर ख़राब होने वाली नहीं है और ठंड के मौसम में ही ये मिर्च मिलती है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा चीनी भी डाल दिया, दो चम्मच के करीब। और ये आप बिल्कुल डालें। ये मैं सालों से बनाती हूँ अचार इस तरह से और अचार बिल्कुल ख़राब नहीं होता, स्वाद भी बहुत बढ़िया रहता है। तो थोड़ा सा चीनी भी डालें। अब सभी को इस तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो जितने भी मसाले थे इसमें मैंने स्वाद अनुसार नमक भी डाल दिया और हल्दी भी डाल दिया। तो और इसमें मिर्च थोड़ी कम पड़ती है क्योंकि लाल मिर्च का ही अचार है तो मिर्च थोड़ी कम पड़ती है और खट, जो अमचूर पाउडर है वो अच्छे से इसमें डालें, खटाई अच्छा से डालें, तभी ये स्वादिष्ट लगती है। और ये हमारे बिहार में पारंपरिक तरीके से इसी तरह से बनाई जाती है और इसे बहुत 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 पसंद करके खाई जाती है। सालों साल ये ख़राब होने वाली अचार नहीं है। तो जब मसाले में हम तेल डालेंगे ना तो ख्याल रखेंगे कि बहुत ज़्यादा इसमें तेल नहीं डालेंगे। अब देखिए फिल करने की बारी आती है, थोड़ी मेहनत तो लगती है, बट आप इसे बनाकर रख लें। तो अगर जैसे मैं दो किलो बना रही हूँ तो मेरे घर जैसे कम परिवार है तो दो तीन साल तो आराम से चल जाएंगे, मैक्सिमम दो साल तो बिल्कुल चल ही जाएंगे। तो इस तरह से सभी को फिल कर लेते हैं। तो थोड़ी सी मेहनत करने के बाद जो रिज़ल्ट आता है वो बहुत स्वादिष्ट होता है। आप पूरी के साथ खाएं, चाहे पराठा अचार ही खा ले, दाल भात अचार ही खा ले, बहुत स्वादिष्ट लगती है। एकदम चटपटी, तीखी, खट्टी, तेज, बहुत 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 स्वादिष्ट। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे फिल कर लिया था और इसे मैंने इस तरह से फिल करने के बाद भी एक दिन थोड़ा सा धूप दिखाया है। अब बारी आती है तेल मिलाने की। तो तेल हमें इसे आ, पूरे भर के अभी नहीं डालना है। देखिए इस तरह से डिप करके मैंने स्टील के कंटेनर में इसे डाल रही हूँ। आप कांच में भी डाल सकते हैं, आपकी जैसी इच्छा होती है उस तरह से आप इसे कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ स्टील के कंटेनर में इस तरह से सरसों के तेल में डुबा डुबा कर इस तरह डालेंगे और इसे अच्छी सी धूप में अगर आप छः सात दिन दिखा देंगे तो ये अचार बिल्कुल खाने लायक हो जाती है। बेहद स्वादिष्ट, बेहद अच्छी, स्वादिष्ट, चटपटी, तेज और सालों भर ख़राब नहीं होगी। तो मैंने देखिए यहाँ पर सभी को तेल में डुबा कर डाल दिया था और थोड़ा सा तेल ऊपर से डाल दिया। अब हम इसे पाँच से छः दिन तक खूब सारे जब मतलब एकदम कड़क धूप हो तो उस तरह से इसे दिखाएंगे और इसे इसके मुंह को कपड़ा से बांध कर दिखाएंगे। तो यहाँ पर जो डंडियाँ मैंने काटी थी ना, तो थोड़ी सी जो बच गई थी मिर्च, तो जो डंडियों में लगी रहती है, तो उसे भी मैंने सोचा इसे भी थोड़े से मसाले में मिलाकर और इसे भी एक दूसरे से एक कंटेनर में डाल देते हैं, छोटे से बॉटल में डाल देते हैं, तो ये भी खाने में लग जाएगी और आम के आम गुठलियों के भी दाम हो जाएंगे, इन्हें फेंकने की ज़रूरत नहीं है। आप भी फ्रेंड्स इसे थोड़े से मसाले में इस तरह से मिलाकर बना लें, ये भी खाने में बहुत अच्छी लगेगी। जैसा वो अचार लगता है बिल्कुल ये भी वैसी ही लगेगी, बहुत चटपटी और ये बहुत गल जाती है, बहुत अच्छी सी लगती है। तो फ्रेंड्स इसे भी मैंने इस तरह से बनाया और इसे भी एक बॉटल में फिल कर दिया और इसे भी पाँच से छः दिन तक धूप दिखाएंगे, ये भी बिल्कुल पक कर रेडी हो जाएगी, बहुत स्वादिष्ट लगेगी ये भी खाने में। तो फ्रेंड्स रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिर मिलती हूँ एक नई और अच्छी सी रेसिपी के साथ।